एक महिने के बेटे को डोक्टरों को दिखाने के लिए आ रही मैला की बीच रास्ते में मौत साथ यो आपकी मोबाइल इसकिंग पा इस वक जो तस्वीर नजर आ रही है ये दुखत तस्वीरे बाड में जिलास्पताल मोर्चरी की है मोटरसाइकल से गिणने से विवाहित की मौत देवर के साथ बाईक पर बैट कर आ रहीती महिला एक महिने के बेटे को डोक्टरों को दिखाने के लिए आ रहीती महिला महिला की चुनरी टाइर में वसने से हुआ हाथ सा ग्रामिन धाना सेतर के भादरेश गाउं की गटना ग्रामिन धाना पुलिस जिला अस्पताल पहुंच अस्पताल मोर्चरी में मर्त का सफियत पतनी साजन खान निवासी छापरी सफियत महिला जो है उसका सो पुलिस ने जिला अस्पताल मोर्ची में रखवाया है पहिजनों की रिपोर्ट के आदार पर पुलिस द्वारा कारवाई की जाएगी एक महिने के अपने मासुम बच्चे को दिखाने के लिए अस्पताल आ रही थी महिला और इसी दर्मियान बाड में जिले के गरामिन थाना सेत्र के भादरेश के पास महिला की चुनरी टाइर में फसने से महिला जो है वो नीचे गिर गई और उसकी तबियत खराब हो गई महिला के देवर ने अपने चाचा को कॉल किया और वहाँ पर बुलाया चाचा भागते हुए आया और महिला को बाड में जिले अस्पताल पहुँचाया जहां पर डोक्टरों ने महिला को इलाज के दोरान मुम्रत गोशित कर दिया गटना की जानकारी पर ग्रामिन थाना पूलिस भी जिले अस्पताल पहुँची और महिला के सव को जिले अस्पताल मौशिरी में रखवाया फिलाल पूलिस पूरी गटना को लेकर पषिदो की रिपोर्ट के आदार पर कारवाई करेगी और ये तस्वीरे दुखत तस्वी गटना की इस तरह के हाद्सों पर अंकुष लगा जा सके अलांकि ये जो हाद्सा है पूरा ददनाक हाद्सा आप देख पा रहे हैं अपनी मोबाईल इसक्रीम पर बार में जिला अस्पताल की मोचरी की तस्वीरे हैं ये दुखत हाद्सा अब इस पूरे मामले को लेकर पहिला की एक्सिडेंट में मर्ती हो गई है जिसको हॉस्पिटल लेके आए हैं इसे मर्त को सिब कर दिया गया है और बोडी मोरतरी में रखा रहे हैं इस पर ठाने से नारा में एड कोंस्टेबल ग्रामिन ठाने से मोरतरी पहुंचा और प्राथी के परिवार जोनों ने रि पर शुपर की गई है यह रिपोर्ट दी परिजबं मेरी प्राथी साहिब सौबत खान मैं बताए कि मेरी बैन उसका देवर दोनों मोटसेक्ट से घर से रवाना होकर तीन बज़े घर से रवाना होकर बाड में रहा रहते तो भादरेज के पास में मोटसाइक्ल पर नीचे इसके शिर में निलिखो पनातीर मरती हो ग़र से हुखन ही है आप आप ह grounds ये और रहो किलिए और तो तो लाज के लिए आ रहे थे बतात को से सब्सक्राइब के सुआ कि नहीं के साफ़् में